अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इसे लाइक, सब्सक्राइब एंड घंटी का बटन दबा दीजिए ताकि आप हमारे फैमिली मेम्बर बने रहें और जल्दी से इंग्लिश सीख जाएं। ओके।
अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और कोचिंग करने के लिए आप हमारे इस नंबर पर कॉल कर सकते हैं। चलिए क्लास स्टार्ट कर।
नमस्कार आप सभी को। जैसे कि आज मैं आप लोगों को एक चीज़ बता दूं कि हमने part 1 बनाया था, part 2 और पार्ट 3। तो अगर आपने पार्ट 3 तक नहीं देखा है तो उसे ज़रूर देखिएगा, तभी आपको ये वीडियो अच्छे से समझ में आएगी। तो चलिए आज है पार्ट 4 और इसमें मैं आपको आगे के रूल्स सिखाने वाली हूँ। जैसे आगे के रूल्स में री से ऋषि की मात्रा कौन सी होती है, ज्ञा ज्ञानी की मात्रा कौन सी होती है, साथ में जितने भी ऐसे डिफ़िकल्ट होते हैं ना आपकी मात्राएं, वो सारी हम आपको यहाँ पर बताने वाले हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं और सीख लेते हैं। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कश। इसको हम कश पढ़ते हैं और इसे इसकी मात्रा भी कश ही बोला जाता है इसे, जिसे हम छ छत्रिया इस तरीके से रक्षा यानी कि क श इस तरीके से पढ़ा जाता है। तो अगर आपको कभी भी छ इस तरीके से दिखे, जिसे हम छ का साउंड भी लेते हैं, तो हमेशा आपको उसके लिए के एस एच ए लिखना है, क्योंकि देखिए क श से मिलके ये शब्द बना है जिसको हम कश पढ़ते हैं और इसीलिए इसका के एस एच लिखा जाता है। जैसे हम लोग लिखते हैं रक्षा, मैं आपकी बहुत रक्षा करता हूँ या फिर मैं आपकी रक्षा करूँगी, तो आपको क्या लिखना होगा, यहाँ पर ध्यान से देख लीजिए। रा के लिए आपने आर लिखा, क्योंकि बीच में कोई मात्रा नहीं होती है तो ए लिखा जाता है। और जो आप देख रहे हैं कश, इसके लिए के एस एच और ए तो हमें लिखना ही है क्योंकि आ का डंडा है। तो ये क्या हो गया, रक्षा। अब मान लीजिए आप व्हाट्सअप कर रहे हैं, अब किसी को आप बोल रहे हैं कि अरे चिंता मत करो मैं आपकी हमेशा रक्षा करूंगा, तो आप उसको इंग्लिश में ही लिखेंगे, व्हाट्सअप पे तो हिंदी में हम नहीं लिखते हैं, तो आपको पता होना चाहिए कि इसके लिए क्या लिखा जाता है। अगर आपको लिखना अक्षर, अक्षर तो आप जानते ही होंगे, तो अक्षर को हिंदी में कैसे लिखते हैं, देखिए अ के लिए आपने ए लिखा और जैसे कि मैंने बोला कश, इसको कश का साउंड लेते हैं, तो क के लिए के एस एच यानी कि दो शब्दों से मिलके बना क और श से, इसीलिए इसको कश पढ़ा जाता है। और क्योंकि बीच में कोई मात्रा नहीं है, हमने ए लिखा और लास्ट में रा के लिए आर लिखेंगे, ठीक है। एक और चीज़ बोल दूँ, अगर आप और अच्छे से सीखना चाहते हैं तो आप हमारी कोचिंग भी ज्वाइन कर सकते हैं। उसके लिए यहाँ पर जो स्क्रीन पे नंबर है आप उस पर कॉल या मैसेज करके क्लास ज्वाइन कर सकते हैं। चलिए आगे जान लेते हैं। आप जैसे आप देखते हैं त्रा, तो त्रा आप इस तरीके से देखते हैं, इसका अर्थ ही होता है त और रा, जिस दोनों आधे होते हैं इसीलिए इसको त्र बोला जाता है। तो पा के लिए जैसे आपने लिखा पत्र, तो पा के लिए आपने पी लिखा, उसके बाद ए लिखा, क्योंकि बीच में कोई लेटर नहीं होता है, मतलब कोई भी अगर मात्रा नहीं है तो आप लोगों को ए लिखना है। और त्रा के लिए टी आर लिखा जाता है और लास्ट में ए भी लिखते हैं, क्योंकि हल्का सा आ का साउंड के लिए ए लिखा जाता है।
अब जैसे मैंने बोला छात्र, तो छा के लिए सी डबल एच लिखते हैं, यानी कि सी और दो बार एच। उसके बाद आ का डंडा है तो ए तो लिखना ही है नॉर्मली, और त्रा के लिए टी आर ए आपको इस तरीके से लिखना होगा। तो कहीं पर भी अगर आपका त्रा लिखा है तो आपको ऐसे ही लिखना है। अब आप सोच रहे होंगे अरे हमें तो स्पेलिंग लिखनी है, हमें इसकी कोई ज़रूरत नहीं है। ज़रूरत हर किसी चीज़ की होती है। अगर आप चाहे हिंदी सीख रहे हैं, इंग्लिश सीख रहे हैं, आपको कभी ना कभी इस तरीके से पत्र लिखना पड़ सकता है, छात्र लिखना पड़ सकता है। आपको ये चीज़ें आनी चाहिए। कोई भी चीज़ छोटी नहीं होती है, उसको सीखना बहुत ज़रूरी होता है। चलिए अब मैं और मात्राओं की बात कर लेती हूँ। इस पूरी वीडियो में सारी ऐसी मात्रा सीखेंगे जो अक्सर हमें नहीं पता होती। अब जैसे मैंने बोला, अब आप पढ़ते होंगे श्रमिक, तो इसको देखिए श र श, अब हम इसे शर पढ़ते हैं, यानी कि श के लिए एस एच और र के लिए आर, क्योंकि हल्का सा आ का साउंड होता है तो श्र हो गया, ठीक है। तो श्रमिक, तो एस एच श्र के लिए, माँ के लिए हमने ए एम लिखा और ई क्यों लिखा, क्योंकि आई की मात्रा के लिए ई लिखा जाता है, का के लिए के लिखा, यानी कि श्रमिक। आश्रम, अब मान लीजिए आप बोल रहे हैं अरे आज मैं आश्रम में गया था या आश्रम में गई थी, तो उसको कैसे लिखेंगे, पहले आ के लिए ए लिखेंगे। अब मैंने आपको ये चीज़ सिखाई थी कि डबल ए कब लिखा जाता है और सिर्फ ए कब लिखा जाता है आ के लिए। कभी भी अगर आ की आवाज़ ज़्यादा लंबी खींच के बोली जा रही हो तो डबल ए लिखते हैं। जैसे हमने बोला आश्रम, आश्रम, तो इसलिए हमने डबल ए लिखा है। उसके बाद श्रम के लिए हम क्या लिखेंगे, एस एच आर और ए, और माँ के लिए हमें एम लिखना है, ठीक है। श्रम, आश्रम, समझ में आया। यहाँ पर जैसे आप देख रहे हैं ज्ञान, तो आपने देखा होगा ज्ञान ज्ञानी वाला जो ये शब्द होता है बहुत ही डिफ़िकल्ट लगता है बच्चों को, क्योंकि उन्हें पता नहीं होता। तो ग और या से मिलके ये बना है, तो इसे क्या बोलते हैं, ग, यानी कि जी और वाई, और क्योंकि हल्का सा लास्ट में आ का साउंड होता है तो ए लिखेंगे, यानी कि ज्ञा। तो ये चीज़ याद रखिएगा। आप जैसे आपको लिखना है ज्ञान, तो आप कैसे लिखेंगे, जी वाई ए, क्योंकि ज्ञा के लिए आपको जी वाई लिखना है और ए तो आपको वैसे भी लिखना है। ना के लिए एन लिखेंगे, यानी कि ज्ञान। अब आपको बोलना आज्ञा, यानी कि अनुमति होता है, तो आ के लिए आपको आ गया, आ गया, यहाँ पर भी देखिए आ खींच के बोला जा रहा है, तो डबल ए, उसके बाद ज्ञा के लिए जी वाई और लास्ट में ए। अगर आप और अच्छे से इंग्लिश पढ़ना, लिखना और बोलना सीखना चाहते हैं तो हम हमारे इस नंबर पे कॉल या मैसेज कर सकते हैं। चलिए अब मैं आप लोगों को आगे समझा देती हूँ। एक और चीज़ याद रखिएगा, मैं धीरे धीरे आपको सारी चीज़ें सिखा रही हूँ। इसके बाद मैं आपको बड़ी बड़ी वर्ड मीनिंग सिखाऊंगी लिखना, लेकिन अभी ये भी बहुत ज़रूरी था इसलिए मैंने ये टॉपिक भी रखा है, ठीक है। तो इसको आप अच्छे से प्रैक्टिस ज़रूर कीजिएगा, बहुत ही नॉलेज लेवल है और आपको हमेशा याद रहना चाहिए। चलिए आगे जान लेते हैं। उसके बाद आप जैसे आप देखते हैं री से ऋषि की मात्रा, आप जैसे आप लिखते हैं कृषक, ऋतु, बहुत से बच्चों को री से ऋषि की मात्रा बोलनी ही नहीं आती। अब जैसे मैंने यहाँ पर लिखा है री से ऋषि को कैसे बोलते हैं, पहले री बोलते हैं, इसको क्या बोलते हैं, री बोलते हैं। नॉर्मली अगर आप सीखना चाहते हैं तो इसको री बोलिए। जैसे कृषक, कृषक, तो क के नीचे जो ये छोटी सी मात्रा है ना का के नीचे, उसको री की मात्रा बोला जाता है, यानी कि उसको री बोला जाता है। क री क री, क्री, जैसे मैंने लिखा क्री शक, कृषक, तो क के लिए के लिखा और री के लिए आर आई लिखेंगे, शाह के लिए एस एच लिखते हैं और बीच में ए लिखते हैं जब आ का डंडा नहीं होता है, और का के लिए के लिखा। अब जैसे आपको किसी ने बोला ऋतु लिखिए, अब आप ऋतु कैसे लिख रहे हैं, बहुत से लोग ऋतु अलग तरीके से भी लिखते हैं, लेकिन ये ऋतु नॉर्मली जैसे लिखा जाता है वो मैंने बताया। तो री के लिए आपको आर आई लिखना है, ता के लिए टी लिखना है और ऊ की मात्रा के लिए यू लिखना है, यानी कि ऋतु। ठीक है, समझ में आया? तो कभी भी अगर ऋषि ऋषि की मात्रा हो या फिर इस तरीके से का के नीचे मात्रा हो तो आपको हमेशा उसका मतलब री समझना है और इसको याद रखना है। चलिए अब हम आगे जान लेते हैं। जैसे कि अब ऋषि ऋषि की कुछ और वर्ड मीनिंग भी मैंने लिख दिया, जैसे वृक्ष, तो क्योंकि ये मात्रा ना काफ़ी जगह होती है, हम लोग पहचान नहीं पाते हैं। तो वृक्ष मैंने देखिए इसको बोल के भी बताते हैं, वृक्ष इसके साइड में लिख भी दिया है ताकि आप खुद से प्रैक्टिस कर सके। तो बा के लिए बी लिखा, री के लिए आर आई और का जैसे मैंने बोला ना कश, तो इसके लिए क्या लिखते हैं के एस एच, यानी कि वृक्ष। अब जैसे आप बोलते हैं कृष्ण, आपका नाम क्या है कृष्ण, बहुत से बच्चों का नाम कृष्णा होता है, तो आप लोगों को लिखना नहीं आता। अब आप किसी को कोई बोल रहा है मेरा नाम लिख के दिखाओ जरा कृष्णा, तो अगर आप मैसेज कर रहे हैं कृष्णा कैसे हो तुम, तो आपको कृष्णा पता ही नहीं है। तो आपको ये चीज़ें नॉलेज होनी चाहिए कि किस तरीके से नाम लिखा जाता है। तो क के लिए तो आपको के लिखना है, री के लिए आर आई लिखना है, शाह के लिए एस एच लिखेंगे और जो अड़ा होता है ना, अड़े को हम, अड़ा को हम एन पढ़ते हैं। क्या पढ़ते हैं? एन। तो यहाँ पर आपने अड़ा के लिए एन लिखा। ये जो शाह के बाद है इसके, इसको हम अड़ा बोलते हैं। मैं ऐसा बोलती हूँ, आप पता नहीं क्या बोलते हैं, वैसे तो अड़ा ही बोलते हैं हम लोग इसे। तो चलिए अब आगे जान लेते हैं। अब जैसे आपने लिखा निरिप, निरिप, तो निरिप में कैसे लिखना है, ना के लिए आर लिखना है, री के लिए आर आई लिखना है, पा के लिए पी लिखना है। आपको बोलना कैसे, न रिप, निरिप। और जो री है ना उसको एकदम जल्दी से बोलिएगा, क्योंकि ये री वो वाला नहीं है, ये आधा वाला री है। निरिप इस तरीके से, नी रीप बोलेंगे तो वो पूरा रा बोला हो जाएगा। तो अगर आपको ये री से ऋषि की मात्रा की पहचान और नॉर्मल रा की पहचान कैसे होगी, देखिए ये क्या होता है हमेशा जल्दी से बोला जाता है, जैसे निरिप, रे रे इस तरीके से। और जो आपका नॉर्मल रा होगा ना वैसे बोला जाएगा र या री। तो आप समझ रहे हैं ना, इसको एकदम स्पीड में बोलते हैं ऋषि ऋषि वाले री को, और उसको थोड़ा धीरे से। अब जैसे मृग यानी कि एम आर आई जी, यानी कि माँ के लिए एम लिखा, री के लिए आर आई और गा के लिए जी। ठीक है, तो इसको इस तरीके से पढ़ना होता है। आप बिल्कुल भी ऐसा नहीं लगना चाहिए किसी को भी, अगर आप लिख रहे हैं पढ़ रहे हैं कि आपको उस चीज़ की नॉलेज नहीं है। और अगर आप बहुत पढ़े लिखे भी हैं और आपको ये नहीं पता ना, तो आप पढ़े लिखे किसी काम के नहीं हैं, क्योंकि ये छोटी छोटी चीज़ें हमें हर चीज़ से ये बताती है कि हम अच्छे नॉलेजेबल हैं।
इसका पार्ट फाइव आएगा जिसमें मैं और भी डिफ़िकल्ट लैंग्वेज और वर्ड मीनिंग होती है लिखने का, हिंदी और इंग्लिश दोनों में। तो उसके लिए आपको सिर्फ एक छोटा सा काम करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है ताकि आपको हर वीडियो मिल सके और आप जल्दी से इंग्लिश सीख सके। और कोचिंग में बहुत ही कम फीस है, एक बार एडमिशन लेना पूरा एक साल आपको फ्री मिलेगी। उसके लिए आप इस नंबर पे कॉल कर सकते हैं। बहुत से बच्चे बोल रहे हैं मैम लाइव क्लास क्यों नहीं करा रही हो? लाइव क्लास में कराऊंगी दस बारह दिन बाद, क्योंकि अभी जो मेरा सेटअप है ना वो तैयार नहीं हुआ, उसे बन वो मतलब घर जो मेरा है जहाँ पर सेटअप था वो बन रहा है, तो उसमें दस बारह दिन लगेंगे। जैसे ही वहाँ पर सारी चीज़ें अच्छे से हो जाएगी दस बारह दिन में, तो मैं आपकी लाइव क्लास दोबारा से स्टार्ट कर दूँगी, ठीक है ना। तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और कोचिंग करना है तो जैसे आपकी मर्ज़ी है वैसे कर सकते हैं। Okay bye.
अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इसे लाइक, सब्सक्राइब एंड घंटी का बटन दबा दीजिए ताकि आप हमारे फैमिली मेम्बर बने रहें और जल्दी से इंग्लिश सीख जाएं। ओके।
अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और कोचिंग करने के लिए आप हमारे इस नंबर पे कॉल कर सकते हैं। चलिए क्लास स्टार्ट करें।